रोट शेटी का स्टंट बेस्ट शो खत्रो के खिलाडी 14 का फैंस बेस सब्री से इंतिजार कर रहे हैं। इस शो को लेकर धीरे धीरे अपडेट्स सामने आने लगी हैं। टीवी की पॉपुलर आक्ट्रेस और बिग बॉस 17 फेम अंकिता लोखंडे का नाम खत्रो के खिलाडी सीजन 14 के लिए सामने आया है। वहीं जलक देखला जा सीजन 11 के फाइनलिस्ट शोई बेब राहिम को लेकर भी पिछले कुछ दिनों से चर्चा चल रही है। खपरे हैं कि आक्टर इस बार खत्रों से खेलते हुए नजर आएंगे। बिग बॉस OTT सीजन 2 रन अप अभिले इश्क मलहान का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। यूट्यूबर को भी खत्रों से खेलते देखा जा सकता है। बिग बॉस 17 में अपनी क्यूटनेस से सभी को दिवाना बना जुकी। अक्टरस मनाला चोपडा को भी रोईट शेटी के शो का ओफर आया हुआ है। एश्वर्या शर्मा के बाद अब उनके पती नील भड भी खत्रों के खिलाडी बनते नजर आ सकते हैं। हड़ा के अभी कुछ भी कनफर्म नहीं है। बिग बॉस में अपनी बेकावी के लिए जाने जाने वाली खानजादी और फिरोजा खान को भी खत्रों के खिलाडी 14 से ओफर आया हुआ है। रिपोर्ट्स के मताबे कि टीवी अक्ट्रस हैली शा को भी रोहत शेटी के शो के लिए अप्रोच किया गया है। टीवी अक्ट्रस और बिग बॉस 16 फेम निरित कौर आलुवालिया का नाम भी खत्रों के खिलाडी सीजन 14 के लिए सामने आया है। बता दें कि अभी इन सभी की हामी का इंतजार मेकर्स को है। ऐसे में देखना होगा कि इन सलब में से फैंस किने शो में देख पाएंगे।